आपको जानकर हैरानी होगी कि आप इस red color के कीड़े को हर रोज खाते हो, जिसे कार्माइन या ई ट्वेंटी भी कहा जाता है। इसके बनाने का तरीका अगर आपको पता लग जाए तो आपको red color से नफरत हो जाएगी। इस कीड़े का नाम है कोचिनील, जो कि साउथ अमेरिका, मैक्सिको और नॉर्थ अमेरिका में सबसे ज्यादा पाया जाता है। इस कीड़े को पीस कर निचोड़ा जाता है और फिर जो red color का पिगमेंट निकलता है उसे कहते हैं कार्माइन। इस कार्माइन में कुछ और केमिकल मिलाकर इसमें मौजूद इम्प्योरिटीज को हटा दिया जाता है और फिर इसे लिपस्टिक और मेकअप में इस्तेमाल किया जाता है। और सबसे ज्यादा किसी भी खाने के आइटम में red color ऐड करना हो तो इसी कार्माइन का इस्तेमाल होता है। इन फूड आइटम्स में सॉफ्ट ड्रिंक, आइसक्रीम और स्वीट्स सबसे ज्यादा होते हैं। और सबसे बड़ा खुलासा किया स्टारबक्स ने, जो कि खुद मानता है कि वो अपने फूड आइटम्स में कार्माइन का यूज करते हैं। स्टारबक्स ही अकेला ऐसा करने वाला पहला रिटेल चेन नहीं है, बल्कि कोका कोला, मेंटोस, ट्रॉपिकाना जैसे बड़े बड़े ब्रांड शामिल हैं। एक किलो कार्माइन बनाने के लिए एक लाख चालीस हजार कीड़ों को पीसकर निचोड़ा जाता है।